हेलो स्ठुश्डेंट्स बाल मनु विज्ञान की सक्सा में आप सभी का स्वागत है आज हमारा नमवा लेक्षर है पिछली कक्षछा में हमने ब्रेलिपी और सीखने के становको देखा था ब्रेल लिपी क्या होता है इसकी क्या उपयोगिता है ये हमने देखा था साथ ही सीखने के मॉडल में हम बैंकिंग मॉडल को देख चुके थे जो एक्जाम के पॉइंट ऑफ यू से बहुत इंपोर्टन है चलिए आगे बढ़ने से पहले हम कल जो पढ़े थे एक बार फटा किसे कहा जाता है तो लुइस ब्रेल को कहा जाता है इससे सम्बंदित हम कोशन भी कर चुके थे सभी नोट्स बनाते चलेंगे ब्रेल लिपी ये कौन है आपके लूइस ब्रेल है इन्होंने क्या किया था ब्रेल लिपी दिया था इसके अलावा ये क्या किया जाता है आपका इस प्रकार से बनाया जाता है कि बच्चे इसे टच करके पढ़ सके क्योंकि यह उभरा हुआ होता है अगर यह उभरा होगा तो हम इसे टच करके पढ़ पाएंगे इसके बाद हमने ये देखा था कि विश्व ब्रेल दिवस कम मनाया जाता है तो ये सारी चीजों को आप नोट करते चलेंगे ताकि आपको चीजें क्लियर हो इसके अत्रिक्त ब्रेल लिवी का प्रस्तावा कौन है तो लुई ब्रेल है चलिए आगे बढ़ते हैं आपके लिए इसके अलावा व्यापम और महिला प्रविच्च की बैच सुरू हो चुकी है अगर आप तयारी को बहतर करना चाहते हैं तो हमारे कॉंपटिशन कम्यूटी से जुर सकते हैं और अधिक जानकारी के लिए आप इस नंबर पे संपर्क कर सकते है तो आगे आप देख सकते हैं हम टॉपिक पर आते हैं जो आज हमारा टॉपिक है उसके अलावा आप देखी रहे हैं यूटूब पर हमारी डेली क्लासिस भी चल रही है चलिए यहां से देखते हैं हमने देखा था कल हम ब्रेल लिपी समझ रहे थे और सीखने का मॉडल देख रहे थे तो ब्रेल लिपी तो क्लियर हो गया कि यह ने त्रहीनों के लिए है ऐसी लिपी है जो पूरे विश्रू में विख्यात है साथ ही हमने सीखने का मॉडल भी देखा था सीखने का मॉडल क्या होता है तो सीखने का मॉडल हमें बताता है कि कोई भी व्यक्ति किस प्रकार से सीख रहा है क्योंकि यहां बात बालक की प्रिक्ष में हो रही है तो इसकर्थ यह होगा कि कोई भी बालक किस तरह से सीख रहा है और किस प्रकार से वो समझ रहा है तो यह एक प्रकार का क्या होता है हमें मौडल दिखाता है जिसमें हम तीन प्रकार के मौडल को शीखने का परकार होता है। कि इसमें हमने पहला देखा था सीखने का आपका सीखने का मॉडल, आपका बैंकिंग मॉडल, सीखने का banking model इसमें कहा जाता है कि जिस प्रकार bank में आप पैसा store करते हैं और जरुरत पढ़ने पर आप उसे निकालते हैं ठीक उसी प्रकार आपका जो सीखने का banking model है उसमें आप ग्यान को ग्रहन करते हैं और जरुरत पढ़ने पर उस ग्यान को उगल देते हैं तो कि आपका सीखने का banking model ये कौन है इसके प्रतिपादक हैं तो प्रतिपादक का नाम याद रखिएगा इन्होंने क्या बात कहा है इन सब चीजों को ध्यान रखिएगा इस ते कोशन भी किस प्रकार बनेगा ये सारी चीजे हम देख चुके थे कि banking model में क्या करते हैं हम ज्यान क प्राप्ति करते हैं तो ये सारी चीजे हमारी हो चुकी थी आज हम देखेंगे दूसरा model जो दूसरा model क्या है आपका programming model ये सारी चीजे हम देखें थे कि इसमें क्या-क्या चीजे विद्वान होती हैं अगर आपने पिछली कक्षा को नहीं देखा है तो पहले आप इसके प पिट करूँगी कि जो बैंकिंग मॉडल है वो क्या होता है एक रटने की प्रक्रिया है इसमें अभ्यास पर जोड दिया जाता है लेकिन जो आपका प्रोग्रामिंग मॉडल है ये क्या है आपका एक प्रकार का प्रोग्रामिंग जैसा होता है कैसे कि इसमें हम क्या करते हैं वीधी तो एक होती है लेकिन सीखने की जो गती होती है वो अलग-अलग होती है इसमें सीखा कैसे जाता है टुकोडों में सीखा जाता है किसमें आपके प्रोग्रामिंग मॉडल में आप ऐसे मांच सकते हैं कि मालीजे क्लास में आपने बच्चों को क्या दिया एक फॉर्मूला दिया ठीक है मैट्स में ऐसा अकसर होता है प्रोग्रामिंग मॉडल का यूज होता है अगर हम किसी बच्चे को क्या करते हैं कोई मॉडल दिये है माल कि हमें बच्चे को क्या पढ़ाना है, भलेगी बच्चे सेम पढ़ते हैं, लेकिन बच्चों का सीखने का जो तरीका होता है, वो क्या होता है, अलग, अलग होता है, तो यह क्या होता है, लिए और हम बच्चों को बोले कि बेटा इस तरह से हमें जोड़ना है यह इकाई होता है यह दाहाई होता हम बच्चों को इस तरह से समझा रहे हैं तो यह हम सारे बच्चे को समझा रहे हैं लेकिन जो आपके सभी बच्चे होंगे ना उनका सीखने का तरीका अलगल होगा ख है तो कुछ बच्चे इस तरह से जोड़ेंगे और कुछ बच्चे तुरन जोड़ लेंगे तो यहां पर सीखने की जो गती है सीखने का जो तरीक है वो सब करें अलग-अलग है और इसमें बच्चा क्या करता है चीजों को तोड़ तोड़ कर समझता है भले ही program इसमें एक होता है तो यह क्या होता है आपका एक programming model होता है चलिए अगला model देखेंगे हम अगला model है आपका सीखने का रचनावादी model यह most important model है आपके ज़्यादा तर जो सवाल बनते हैं या तो वो banking model से बनेंगे या तो आपके रचनावादी model से बनेंगे तो सीखना सीखना क्या होता है आपके तीन रूपों में होता है या तो बच्चा रट कर सीखेगा या तो ब किख करके फिर से हम इसे समझेंगे देखी अब बात करते हैं हम लोग रचनावादी मॉडल की क्या होता है रचनावादी मॉडल तो नाम से ही इस पस्ट हो रहा है पहले नाम पर हम जायेंगे होता क्या है अगर आपसे पूछे banking model तो याद रखिएगा banking model का मतलब होता है रटना अगर आपसे programming model पूछे तो समझेगा कि इसमें बच्चा क्या करें चीजों को तोड़ तोड़ कर यह यहां पर जो समझ होती है वो तुकड़ों में होती है वो आपका बच्चे को पौधे के concept को पढ़ा रहे हैं तो इसमें टीचर क्या करेगा उन्हीं डारेक्ट किताबों से न पढ़ा कर सबसे पहले उन्हें क्या करेगा छेत्र भ्रमण पर ले जाएगा जितने भी प्रकार के पेड़ पौधे होंगी उन्हें वो दिखाएगा तो यह क्या कर रहा है टीचर बच्चों में रचना करने का प्रयास कर रहा है कैसे आप बच्चे पौधों को देखेंगे चुएंगे उसके बारे में तर्क करेंगे सोचेंगे तो जहां पास बच्चे सक्री होत ठीक यह कोश्चन इसलिए एड किया गया है क्योंकि एक बच्चे का डाउट था इसलिए मैंने एक कोश्चन एड किया है यहां पर कोश्चन है जीन प्याजे हम लोगों ने जीन प्याजे का संगेनात्मक विकास का सिधान पढ़ा था मुझे कमेंट करके बताईए कि जीन जीन प्याजे का संगेनात्मक्विकास कितनी अवस्थाओं में था और उसे क्रम से जमाईएगा तो आपको ये कमेंट करना है जीन प्याजे के अनुसार विकास की किस अवस्था में बच्चे विज्ञानिक तर्क करना या चिंतन करना प्रारंब करते हैं तो ये हमें बताना ह तो यह एक बच्चे का क्या था डाउट था ठीक तो इसका आंसर क्या होगा अब यह बताएए यहाँ पर आप्शन ए लिख है समवेदी पेसी अवस्था तो क्या इस अवस्था में बच्चा वज्ञानिक चिंतन करना शुरू कर देगा नहीं निश्चित सी बात है इस अवस् में इस अवस्था में तो बच्चों में भासा कभी विकास नहीं हो रहता है तो कल्पना करना या विज्ञानिक तरीके से सोचना यह तो बहुत बड़ी बात है तो निश्चित रोप से आप्शन है आपका नहीं होगा दूसरा है आपका पूर्व संक्रियात्मक अवस्था नहीं इस अवस्था में बच्चों का क्या होता है भासा का विकास होता है किसमें इसकी जो स्टेज है यह दो से क्या होती आपकी साथ वर्ष की होती है इसमें बच्चा क्या करता है भासा का विकास करना प्रारम कर देता है बोलना प्रारम कर देता है यह आपकी तीसरी अव मूर्थ संक्रियात्मक अवस्था बिल्कूल मूर्थ संक्रियात्मक अवस्था में बच्चा तर्क करना प्रारंब करता है लेकिन व्यज्यानिक तरीके से सोचना वो नहीं करता है क्यों कि व्यज्यानिक तरीके से सोचने के लिए बच्चे को खुब कलपना करना होगा कि ये hell label क Карा आपका आई क्यों यह कह सकते यह क्या सकते है कि high level manage in There an झी हो छोनकरी आत्म को स्था में नहीं होती है जो आपि फिंगंग होती है जिавать about US यहां पर होती है लेकिन जो हाइर कि नwith leuke झुप होती है वह आप के चौंथी अवस्था होती है तो इस चीज को ध्यान रखिएगा मूर्त संक्रियात्मक अवस्था आपकी तीसरी अवस्था जो क्या होती है आपके साथ से ग्यारा वर्ष की होती है और ये वाली आवस्था ग्यारा के बाद की होती है तो क्लियर हो गया तो इसका आंसर क्या होगा कि जीन प्याजे के अनुसार विकास की किस आवस्था में बच्चे व्यग्यानिक चिंतन करना सुरू करते हैं तो याद रखिएगा जहां पर वे ज्यानिक चिंतन की बाता है कल्पना की बाता है तो उहां पर अमूर्थ संक्रियात्म अगभत ठायेगा और जहां पर लोग के topic पढ़ रहे ढषिणावादी आपको जे ज लज़नावादी मॉडण होता है ना वही बच्चों में चिंतन को बढ़ःवा देता हैं बच्चों में तर्क करने simple question है तो इसको हम गलत करते हैं सहीं उत्तर बताएं सहीं उत्तर बताएं जो बच्चा रटा होगा सिंपली उसको उगल देगा यह banking model का एक example है कि बच्चे ने जो रटा उसे क्या करते हैं हम लोग ऐसे समझते एक word use होता है मैं बार बार यूझ कर juсть कर रहीं उगल देना मिन्स कि हम जो खाते हैं कभी कभी हमें हो मेंट होता हम उसे उगल देते हैं एक्जेकली banking model में क्या होता है कि हम जब घ्यान को क्या करते हैं प्राप्त करते हैं मतलब हम एकतर करते हैं और जरुरत पढ़ने पर उसे हम बाहर निकालते हैं जैसे आपने कोई चीज रटा आपसे किसी ने पूछा आपको याद था तुरंथ बोल दिए लेकिन आपसे किसी ने पूछा अच्छे यह बताओ इसको हम ऐसा करेंगे तो ऐसे करने पर क्या हो सकता है तो आप उहाँ पर तर्क लगाएंगे लेकिन आपसे एज़ेटीस कोश्चन पूछा जाए तो आप उसका फट से आंसर दे रहें जैसे आपसे पूछ दिया जाए कि भारत का रास्ट पती कौन है तो आपने आपसे पूछा जाए कि मौलिक अधिकार में कितने आर्टि तो इसमें आप क्या कर रहें सोचने जहां पर सोचने की बात आ रही जहां पर तर्क की बात आ रही वहां पर स्रिजनात्मक चिंतन होता है और स्रिजनात्मक चिंतन किसे संबंधित होता है आपकी रचनावादी मौडल से होता है यहां पर आपसे पूछा गया है कि सहीं उत अच्छा या तो आपका नू बोलेगा तो इसमें तो किसी प्रकार का तरक नहीं हो रहा है तो ये भी ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका गलत हो जाएगा हमसे स्रजनात्वक चिंतन को पूछा है अगला सवाल है इसे कितने अलग-अलग तरीकों से हल किया जा सकता है अब क्या है कि इस बच्चे बताईे कि आप इसको कितने तरीक एसा-अल कर सकते हैं कोई अगर हम आप से कोई चीज दे रहे हैं आप से माल लीजी पूछ रहे हमने बोल दिया कि ये बताईए WHO के बारे में किसे कारी कैसे होने चाहिए अगला question है एक सिच्छी का अपने विद्यार्थियों को समूहों में बाटती है और समू चर्चा, समू परियोजना, समू कारे जैसी गतिवीधिया संचालित कर रही है Means क्या कर रही है टीचर? समू में सारे काम को बच्चों से करवा रही है सीखने, सिखाने की ये प्रक्रिया किस और इंगित करती है तो आनंद पूरवक सीखना, क्या हम बच्चों को आनंद देने के लिए सिखा रहे हैं क्या? नहीं, तो ये तो नहीं हो सकता है यहाँ पर दूसरा उप्सन है आपका समावेशी सिख्षा समावेशी सिख्षा में हमने क्या देखा था? समावेशी सिक्षा में हमने देखा था कि सभी के लिए समान सिक्षा मतलब हम सारे बच्चों को एक साथ बैठा कर पढ़ा सकते हैं सभी को हम समान प्रकार से सिखा सकते हैं सभी को समान प्रकार से शिक्षा दे सकते हैं यहां पर सिच्छी का क्या कर रही है कि सभी बच्चों को समू में बाटती है और उनसे कहती कि आपस में आप क्या करिए समू चर्चा करिए आपस में चर्चा करिए समू परियोजना कोई मौडल देती है उनको आपस में बनाने को कहती है इन सब जैसी क्या कर रही है यहां पर गतिवीदियों की भी बात आये ना तो वहाँ पर भी याद रखिएगा वहाँ पर क्या होगा आपका रचनावादी मोडल होगा याद रखिएगा math ऐसा subject है आपका गडित ऐसा subject है कि इसे आप banking model के द्वारा नहीं कर सकते गडित जो है वो तरक के द्वारा ही होता ह है है, आपका जो math है, गडीत ये तर्क के द्वारा ही होता है, तो ये banking model के थ्रू नहीं हो सकता है, इसमें रचनवादी model होता है या programming model होता है, लेकिन आपका banking model नहीं हो सकता है, आप बाकी subject में use कर सकते हैं, रठने का काम कर सकते हैं याद करने काम कर सकते हैं मैं ऐसी चीजे न कि इसमें आप काम करते हैं आप सूचते हैं आप विचार करते हैं तो यह एक एक्जामपल है अगला है प्रतियोगिता अधारित सिक्षा यहां पर कहीं पर भी प्रतियोगिता की बात हुई है क्या नहीं हुए तो गलत ह हो गया समाजिक गतिवीधियों से सीखना या पर समाज की भी बात नहीं हुई ऐसा कुछ भी नहीं है कि यहाँ पर कोई समाजिक तत्व दिख रहा हो तो आंसर क्या हो जाएगा आपका समावेसी सिक्षा चलिए आज के लिए इतना ही कल मिलेंगे हम अगली कक्षा में आज हमने क्या क्या देखा आज हम सीखने की programming model को समझे और banking model को समझे साथ ही कुछ questions है जो doubt में थे हमने उसको भी देखा एक बार हम फिर से बोलते चलेंगे सीखने का जो banking model होता है इसमें सीखना यानि क्या होता है रटना होता है दूसरा model है आपका सीखना यानि banking model सीखना यानि programming model मतलब इसमें क्या होता है program में होता है चीज़े मतलब इसमें सीखना टुकडों में होता है और हम बच्चे को एक program देते हैं और बच्चा उसे सीखता है भले ही बच्चे के सीखने का तरीका जो होता है अलग-अलग होता है लेकिन इसमें program क्या होता है एक होता और इसमें ब अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविशे को साकार करना तो जुड़िए कॉम्पिटिशन कम्यूनिटी के साथ आज ही हमारे वेब साइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिये गए लिंक पर क्लिक करें हमेशा आपके साथ टीम को को